नमस्कार दोस्तों, ओनली रियल स्टोरीज में आपका स्वागत है।
दोस्तों, आज हम आपको वो राज बताएँगे जिसकी वजह से पाकिस्तान ने बहुत जल्दी भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन को छोड़ा था, क्योंकि जो बताया जा रहा था कि सिर्फ पीस गेस्चर के लिए उसको छोड़ा गया तो ये बिल्कुल गलत है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह थी। दरअसल दोस्तों, विंग कमांडर अभिनंदन को पकड़े जाने के बाद भारत ने पाकिस्तान पर और बड़ी कार्रवाई यानी मिसाइल के जरिए कार्रवाई करने की तैयारी कर ली थी और इसी वजह से पाकिस्तान ने अभिनंदन को बहुत जल्द छोड़ा। लेकिन दोस्तों, भारत ने अमेरिका के हस्तक्षेप के बाद ये कार्रवाई रोक दी थी। ये बात सिर्फ ऐसे ही नहीं कही जा रही, बल्कि पाकिस्तान के कई सारे अखबार और पोर्टल इस पर लिख रहे हैं। लेकिन अब ये जानकारी न्यूज एजेंसी रॉयटर्स ने भी दी, वो भी भारत, पाकिस्तान और अमेरिकी सूत्रों के हवाले से, कि दोनों देशों के बीच बढ़ती तनातनी के बीच एक वक्त ऐसा भी आया था जब भारत ने पाक पर छह मिसाइलों के जरिए कार्रवाई करने की चेतावनी दे दी थी। रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने एयर कार्रवाई के अगले दिन यानी 27 फरवरी को पाक वायुसेना द्वारा सीमा लांघे जाने पर भारत ने पाकिस्तान को सीधी कार्रवाई के लिए कह दिया था। दरअसल हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी एनएसए अजीत डोभाल ने पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी यानी ISI के प्रमुख आसिम मुनीर से बात की थी। डोभाल ने सख्त लहजे में कहा था कि पायलट अभिनंदन भले ही उसकी गिरफ्त में हो, लेकिन भारत के रवैये में कोई अंतर नहीं आया है। अगर वो नहीं सुधरा तो हमारी मिसाइलें तैयार हैं। दोस्तों, दोनों देशों के बीच बढ़ रहे तनाव के बीच अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उत्तर कोरिया के तानाशाह किम-जोंग-उन के बीच मीटिंग हो रही थी, लेकिन इसके बावजूद मामले की संवेदनशीलता को देखते हुए अमेरिकी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जॉन बोल्टन और विदेश मंत्री माइक पोम्पियो भारत के साथ संपर्क में थे। ये बात भारत में तैनात एक विदेशी राजनयिक ने भी बताई है। उनका कहना है कि अमेरिका की पहली कोशिश पायलट अभिनंदन को छुड़ाने की थी। ऐसे में उसने भारत से आश्वासन लिया था कि वह मिसाइलों का प्रयोग नहीं करेगा। सूत्रों का कहना है कि इसके बाद पोम्पियो ने पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी और भारतीय विदेश मंत्री सुषमा स्वराज से फोन पर बात की। भारत प्रशांत क्षेत्र के कमांडर एडमिरल फिल डेविडसन ने भी सिंगापुर में ये बात कबूल की थी कि भारतीय नौसेना के प्रमुख सुनील लांबा उनके साथ संपर्क में हैं और सभी लोग कोशिश कर रहे हैं कि दोनों देशों के बीच शांति हो जाए। दोस्तों, अमेरिका नहीं बल्कि चीन, यूएई और दूसरे देशों ने भी दोनों देशों के बीच तनाव कम करने की कोशिश की थी। ये बात तो दोस्तों भारत ने भी मानी थी कि कई बड़े देश दोनों देशों के बीच शांति लाने की कोशिश कर रहे हैं। और जिस कार्रवाई की सूचना आपको दी जा रही है दोस्तों, ये इस कार्रवाई की सूचना इमरान ने भी अपनी संसद में दी थी। 28 फरवरी को ट्रंप के वियतनाम में के होने में ही कहा था कि उन्हें लगता है कि भारत पाकिस्तान के बीच जल्द ही तनाव खत्म होगा। इसके बाद संसद में पाक प्रधानमंत्री इमरान खान ने भी कहा था कि भारतीय पायलट को रिहा करने जा रहे हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि भारत हम पर मिसाइल के जरिए कार्रवाई कर सकता है, लेकिन उसे रोक दिया गया है। यानी दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी कार्रवाई के मूड में था भारत, जिस वजह से हमारे विंग कमांडर अभिनंदन को छोड़ा गया।
चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें।